इस वीडियो में हम बात करेंगे समरी जो है Going Places, जो कि लिखी गई है A.R. Barton के द्वारा। तो आइए शुरू करते हैं। The story Going Places has been written, यानी स्टोरी Going Places जो है लिखी गई है A.R. Barton के द्वारा। It revolves around, revolve means होता है परिक्रमा करना, लेकिन यहाँ पर है यानी जो कहानी की जो मुख्य विषय बिंदु जो है अराउंड फैंटेसीज। फैंटेसी मतलब कल्पना होता है, ये कोरी कल्पना जिसको कहते हैं, यानी जिसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता, यथार्थ से कोई लेना देना नहीं होता। तो ये एक कोरी कल्पना के आसपास यह कहानी घूमती है। And daydreams, day dream का मतलब दिवा स्वप्न होता है, यानी दिन के सपने, इन सब के बीच ही यह कहानी घूमती है। It tells us, यह हमें बताती है about the teenage period. Teenage मतलब जो, आ, जो एक टाइम पीरियड होता है 11 या 13 से 19 साल के बीच का, उसे हम टीनेज कहते हैं। टीनेजर्स आप लोग सुने होंगे ये term. Where people often dream, यानी जिस दौर में लोग अक्सर जो है सपने देखते हैं, which has no connection with reality, जिनका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं होता। यानी अक्सर इस उम्र में लोग ऐसे सपने देख लेते हैं जिसका सच्चाई से, हकीकत से कोई लेना देना नहीं होता है। इन द स्टोरी, कहानी में, देर आर टू गर्ल्स, दो लड़कियां हैं जिनका नाम Sophie और Jansie है। Sophie is a girl of fantasies, यानी Sophie जो है एक, अ, कल्पनाओं से भरी हुई लड़की है, यानी वो हमेशा कल्पना की दुनिया में ही जीती है। इन अदर हैंड, दूसरी तरफ देखा जाए तो Jansie बिलीव्स इन reality, तो Jansie एक प्रैक्टिकल लड़की है और वो reality में विश्वास रखती है। द स्टोरी बिगिंस, कहानी की जो शुरुआत होती है, विथ द कन्वर्सेशन, बातचीत से, ऑफ बोथ फ्रेंड्स, यानी दोनों दोस्त Sophie और Jansie के बीच के बातचीत से इस कहानी की शुरुआत होती है। Jansie makes Sophie understand, Jansie Sophie को समझाती है, चूंकि Jansie प्रैक्टिकल लड़की है तो वो भी चाहती है कि Sophie भी प्रैक्टिकल दुनिया में जिए, लेकिन वो कल्पना की दुनिया में जीना ज़्यादा पसंद करती है। तो वो समझाती है that they belong to a lower middle class family, कि वो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। They lack money, L A C K, उनके पास पैसों की बहुत ज़्यादा कमी है, they lack money. But Sophie does not listen to, लेकिन Sophie नहीं सुनती है टू हर, उनकी बातों को। शी कीप्स डे ड्रीमिंग, वह दिन के स्वप्न देखती रहती है, and thinking of a good future. We learn that, हम सीखते हैं Sophie, यानी हमें पता चलता है कि Sophie जो है is fond of, O double F नहीं सिंगल एफ होगा, Sophie is fond of football, Sophie को फुटबॉल बहुत ज़्यादा पसंद है। It is also revealed that, यह भी बात पता चलती है दैट कि शी लाइक्स ए फुटबॉलर, वो एक फुटबॉलर को पसंद करती है जिनका नाम Danny Casey होता है। Casey में सी होगा ना, C A E S Y.
She makes up a story, वो एक कहानी बनाती है, यानी कहानी मन ही मन, मनगढ़ंत कहानी जो है जिसको कहते हैं हम लोग, and tells her elder brother, अपने बड़े भाई जियोफ, जियोफ में जी हो जाएगा, जियोफ को सुनाती है, who never believes her story, जो कि उसके स्टोरी को कभी बिलीव नहीं करती है, करता है एक्चुअली। तो जियोफ जो है आल्सो विशेष दैट, वो भी यही चाहता है कि काश जो है, आ, that her story is real, काश उसकी कहानी सच्ची होती, मतलब सच कुछ, सचमुच ऐसा कुछ होता। She is intensively attached to her dreams, वो अपने सपनों से इतनी ज़्यादा जुड़ी हुई है, एंड शी कंसिडर्स, और इतना ज़्यादा कि वो कंसिडर करती है हर सेल्फ, अपने आप को एक कैरेक्टर ऑफ हर स्टोरी, अपने ही कहानी के एक पात्र वो समझ लेती है अपने आप को। She even goes to meet, यहाँ तक कि वो ये भी समझ लेती है कि Danny Casey ने उसे मिलने बुलाया और वो मिलने चली भी जाती है। But she has to wait and wait, बस उसे इंतज़ार ही करना होता है, because क्योंकि this all is just her fantasies, क्योंकि यह बस उसकी एक कल्पना है। फैंटेसीज का spelling F A N T A S I E S, fantasies. It concludes, यह कहानी जो है ई एस होगा कंक्लूड्स में, यह कहानी जो है अंत होता है इस कहानी का विद लेसन, एक सबक के साथ, दैट ओवर ड्रीमिंग, की बहुत ज़्यादा सपने देखना, and living in the world of fantasies, और कल्पना की दुनिया में जीना, may hurt, hurt H U R T वाला होगा, हमें तकलीफ पहुंचा सकती है us. So we all must be practical. Practical का spelling P R A P R A C T I C A L. We all must be practical, हमें जो है प्रैक्टिकल होना चाहिए, मतलब यथार्थवादी होना चाहिए, सच जो बातें संभव हो उसी के बारे में सोचना चाहिए। Even while we are dreaming, यानी सपने देखते वक्त भी हमें प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है, नहीं तो वो सपने हमें चोट पहुंचा सकते हैं जो कभी सच ना हो सके। Thank you.